गुड मॉर्निंग, नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? I hope so अच्छे ही होंगे। आज है संडे और संडे में नाश्ते में बन रहा है ढोकला। और मैं नहा धो के पूजा वूजा हो गई है, तो अब मैं ढोकला बनाने की तैयारी कर रही हूँ और देखते हैं चलिए कैसे बनता है। और इसे मैं मीठा और नमकीन दोनों बनाऊँगी, क्योंकि नमकीन मैं खाऊंगी, मैं डाइट पे हूँ, और मीठा बच्चे खाएंगे। बच्चे क्या अभय खाता है, पायल तो खाती नहीं ढोकला, तो इसलिए अभय को और मुझे बहुत पसंद है, तो इसलिए मैं बना रही हूँ। आज मैं भी ढोकला ही खाऊंगी। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या चाहिए। पहले हम ढोकला बनाने वाला देख रहे हैं, बाद में हम तड़का देखेंगे कि तड़के में हमें क्या क्या चाहिए। तो
तो जी ढोकला बनाने के लिए सबसे पहले इस भगोने में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और इसमें ये स्टैंड रख के इस पानी को बॉईल होने के लिए रख देंगे, ढक्कन लगा देंगे ताकि जल्दी हो जाए। तब तक हम घोल लेते हैं बेसन ढोकले का बैटर। तो ये एक कप मैंने बेसन लिया है, आप कटोरी से लें तो एक कटोरी ले लें और आधा कटोरी दही ले लें, या आधा कप मैंने दही ली है। इसमें मैंने ये आधा चम्मच नमक डाला है और पिंच भर हल्दी डाली है। और अगर आपके पास दही नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप आधा नींबू का रस डाल सकते हैं इसमें, और आप इसको पानी डाल के अच्छा एक बढ़िया सा घोल तैयार कर लें। और बैटर को एक ही डायरेक्शन में फेंटना है, मतलब जैसे एक बार ऐसे आप सीधा सीधा फेंट रहे हो ऐसे ही फेंटते रहना है, कभी उल्टा कभी सीधा ऐसे नहीं करना है। तो ऐसे सीधा ही आप इसको फेंटते रहें। अभी गाढ़ा सा लग रहा है तो दो एक चम्मच पानी इसमें और डाल लेंगे और एक बढ़िया सा घोल तैयार कर लेंगे इसका, अच्छे से इसको फेंटते हुए, कोई भी डली वगैरह नहीं रहनी चाहिए, तो अच्छे से आप इसको फेंट लें। तो फेंट, ये मेरे पास इनो है, तो इनो आप ये बोतल हो तो बोतल वाला डाल लें, नहीं तो जो पाउच आते हैं वो भी डाल सकते हैं। और इनो जब भी डालना है, जब हम आपको इसको मतलब तुरंत भगोने में रख देना है, फिर इनो डालने के बाद। तो जैसे ये पहले भगोने में तेल डाल के इसे अच्छे से चारों तरफ लगा लेंगे, हल्का सा कोट कर लेंगे तेल को इसमें। और ये अब मैं इसमें इनो डाल दूँगी एक चम्मच। इनो के पाउच भी आते हैं, तो वो पाउच हो तो आप वो एक पाउच डाल लें। मेरे पास तो ये बोतल है ऑरेंज फ्लेवर की, तो मैंने यही वाला डाल लिया है। आधा चम्मच इसके ऊपर पानी डाल देंगे जिससे ये एक्टिवेट हो जाए, और इसको अच्छे से एक ही डायरेक्शन में हम मिला लेंगे। और इसको ज़्यादा नहीं मिलाना है, क्योंकि जो इसमें रिएक्शन हो रहा है उसी से जाली पड़ती है ढोकले में, तो इसलिए बस फ्लफी सा हो गया है। इसको फटाफट हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हमें इसको बनाना है। तो इसमें ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसको अच्छे से देखो ये हो गया है, और इसको हल्का सा ऐसा टैप टैप करके और अब इसमें तुरंत ही इसको देखो भाप लग रही है, तो भगोना इसमें रख देंगे हम ये स्टील वाला, और इसको हम अच्छे से ढक देंगे।
20 से 25 मिनट के लिए। 20 मिनट फिर चेक करेंगे और कमी रहेगी तो 5 मिनट और, और मीडियम लो रखनी है गैस, ज़्यादा हाई नहीं रखनी, जिससे पानी हल्का हल्का बस बॉईल होता रहे, भाप लगती रहे ढोकले को। अब 20 मिनट हो गई थी तो मैं चेक कर रही हूँ इसको। 20 मिनट में देखो आप चाकू डाल के देख लें, देखो वैसे तो साफ निकल रहा है चाकू, लेकिन एक साइड में और डालूँगी, इधर से हल्का सा हो रहा है, तो अभी मैं इसको 5 मिनट और पका लूँगी ऐसे ही ढक के। थोड़ा सा ही पानी बचा है इसमें। तो 25 मिनट हो गए हैं, अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और ढोकला इसमें से निकाल के और बाहर ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। देखो पानी पूरा जल गया है। ये ठंडा होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप गरम-गरम डीमोल्ड ना करें इसको। अब ये ठंडा हो गया, इसको हल्का सा ऐसे चारों तरफ चाकू घुमाते हुए आप इसे प्लेट में निकाल लें। अगर आपको लग रहा है कि चिपक रहा है तो हल्का सा तेज़ सा हाथ मार दे, निकल जाएगा। देखो कितना अच्छा निकला है, अभी बहुत गर्म है, भाप उठ रही है अभी भी इसमें। तो अभी हम इसको थोड़ा और ठंडा होने देंगे, तब हम इसको कट करेंगे। अब थोड़ा ठंडा हो गया तो मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखो कितना अच्छा कट हो रहा है। और जब आप कट करें ना, चाकू को थोड़ा क्लीन कर लें बार बार, तो सफाई से कट होता है। फिर ऐसा नहीं है कि भाई चाकू रगड़ के जा रहे हो तो फिर वो पीसीज उसके वैसे हो जाते हैं। तो देखो कितना अच्छा कट हो रहा है, बहुत स्पंजी बना है। देखो ये मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये कितना प्यारा सा है। देखो कितना जालीदार बना है, जाली पड़ी हुई है इसमें अच्छे से। और ये पीस मैं अलग इसलिए रख रही हूँ क्योंकि जो बाज़ार में मिलता है वो बिल्कुल चकोर चकोर होता है, तो मैं इसको वैसा ही शेप देने वाली हूँ। और जो ये पीसीज बचेंगे ना सारे, तो हम इनसे नमकीन बना लेंगे। और देखो ये है, इससे हम नमकीन बनाएंगे और ये चकोर मीठे वाला बनेगा, इससे नमकीन बनाएंगे, ये चकोर मीठे वाला बनेगा। तो चलिए तड़का देख लेते हैं। ये हरी मिर्च है, राई है, कड़ी पत्ता है, नींबू का रस है, और चीनी है, नमक है, हरा धनिया है। तो अब एक कढ़ाई, इसमें छोटा बर्तन लिया है मैंने क्योंकि राई बहुत तिड़कती है, ये स्टील वाला गहरा सा बर्तन लिया है। और उस कढ़ाई में भी मैं ऑयल डाल दूँगी जिसमें मुझे दोबारा से छोंकना है। देखो इसमें तेल गर्म हो गया तो मैंने राई डाल दी है, हरी मिर्च डाल दी लंबी कटी हुई, करी पत्ता डाल दिया है और एक गिलास डाल दूंगी मैं इसमें पानी। एक गिलास ये डाल सकते हैं क्योंकि अच्छा फूला सा ही अच्छा लगता है। इसमें डाल दूंगी आधा नींबू का रस और ये डाल दूंगी चीनी इसमें और नमक भी डाल दूंगी इसमें ही। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जैसा आपको पसंद है। वैसे तो इसमें ज़्यादा वो नहीं होता। और बॉईल आ गया है पानी में अच्छा सा, देखो बस इतना ही हमें इसे पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। अब जो हमने पानी छोंका है इसको हम ढोकले के ऊपर डाल देंगे। ये मीठा है, मीठे वाला बना है।
इसमें खट्टा, मीठा, नमकीन सब टेस्ट आते हैं। आपने खाया है ढोकला तो उसमें आप देख सकते हैं कि सब टेस्ट होते हैं। तो ये बिल्कुल बाज़ार वाला बन के तैयार हुआ है, ठीक है, बिल्कुल बाज़ार जैसा। और अब हम बना लेते हैं नमकीन, क्योंकि मैं डाइट पे हूँ तो मैं नमकीन खाऊंगी, मैं मीठे वाला नहीं खाऊंगी। तो नमकीन के लिए तेल लिया है, तेल अच्छा गर्म हो गया, इसमें डाल देते हैं राई और थोड़ा सा हींग डाल लेंगे, क्योंकि ये नमकीन बन रहा है तो इसमें हींग डाल सकते हैं। हरी मिर्च और करी पत्ता भी मैंने इसमें ही डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। और इसमें डाल देते हैं एक चुटकी नमक और एक चुटकी डाल देंगे लाल मिर्च। तो एक चुटकी लाल मिर्च भी डाल दी मैंने इसमें, थोड़ा कलर अच्छा आ जाएगा उस पर। और ये जो बचा हुआ नींबू का रस था वो भी मैंने इसमें डाल दिया और ये साथ साथ डाल दिया ढोकला जो मैंने छोटे पीस में कर लिया था। इसको अच्छे से फटाफट मिक्स कर देंगे। देखो ये तैयार हो गया बन के। अब गैस ऑफ कर देते हैं और इसको भी हम सर्व कर लेते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये तो एक डिफरेंट ही लुक है ढोकले का, तो बनाइए आप भी।
लो जी बन गया है, ये है मीठे वाला ढोकला। देखो टेस्ट तो खाने वाले बताएंगे, लेकिन मेरी मेहनत में कोई कमी नहीं है, बिल्कुल स्पंजी बना है, बहुत टेस्टी। खा के देखो, ट्राई करो। और मैंने बनाया है अपने लिए ये वाला नमकीन वाला, ये भी बहुत टेस्टी है। आ जाओ खा लो। ओके, और देखते रहिए मेरी रेसिपी, बनाते रहिए और खाते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियो को लाइक करते रहिए। मिलती हूँ अपनी और किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और रेसिपी ना पास हो गई है, रेनू ने खाई है, अभय ने खाई है, सबको बहुत टेस्टी लग रही है। और आप भी खा के बताओ कैसी लग रही है। जल्दी जल्दी खा लो बना के फटाफट।